Hello friends, JuliRitesh lifestyle में आपका स्वागत है और आज हम बेबी का face massage करके आपको दिखाएंगे कि आप बेबी का face massage कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने ऑलिव ऑयल हाथ में लगा लिया है। उसके बाद हम बेबी के फेस पे अच्छे से ऑयल लगा लेंगे। तो इस तरीके से बिल्कुल आराम से हम बेबी के फेस पे ऑयल लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने बेबी के फेस पे अच्छे से ऑयल लगा लिया है और अब मैं इसकी जो फेस का massage है बिल्कुल आराम से, बिल्कुल हल्के हाथों से करूँगी ताकि बेबी को बिल्कुल प्रेशर ना पड़े, बिल्कुल अच्छा फील हो। तो इस तरीके से आप बिल्कुल आराम आराम से massage कर सकते हैं बच्चे का। पहले हम चिक पे करेंगे इस तरीके से। आप देख सकते हैं मेरा baby massage को अच्छे से एंजॉय कर रहा है। तो छोटे बच्चे अगर आपके घर में हैं तो आप इसी तरीके से बेबी को face massage दीजिए, बहुत ही अच्छा फील करता है बच्चा। ये देखिए मेरा baby massage करवाना चाह रहा है। बेबी का ऑयल massage के रिगार्डिंग अगर आपको वीडियो चाहिए तो मेरे यूट्यूब चैनल पे जाकर आप फुल बॉडी massage का वीडियो देख सकते हैं। मैंने लॉन्ग वीडियो बनाया है, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताया है मैंने। अगर कोई बिगिनर्स हैं जिनको massage करना बिल्कुल भी नहीं आता बेबी का, उनके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल वीडियो रहेगा, क्योंकि मैंने लॉन्ग में बनाया है तो उस पर स्टेप बाय स्टेप दिया हुआ है कि बेबी का आप एक एक पार्ट का massage कैसे कर सकते हैं और बच्चा काफ़ी आराम फील करता है और उस तरीके से massage करने से बेबी का बोन भी स्ट्रांग होता है। तो आप वो वाला वीडियो ज़रूर देखिएगा अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं और आप मालिश करते हैं अपने बच्चे का, तो आपके लिए काफ़ी यूजफुल वीडियो रहेगा। और यहाँ पर आप बेबी का जो face massage आप इस तरीके से डेली कर सकते हैं, कम से कम पाँच मिनट तो आप डेली कीजिए। इससे बच्चे को अच्छी नींद आती है, बच्चा काफ़ी रिलैक्स फील करता है। तो आप देख सकते हैं मेरा बेबी अच्छे से मालिश करवाना करवा रहा है। फेस का आ, massage काफ़ी इम्पोर्टेंट है। पूरी बॉडी का massage कम से कम आ, अगर बहुत छोटा बेबी है ना आपका, बिल्कुल न्यू बॉर्न है, तो आप दो से तीन बार ज़रूर massage करें। अगर गर्मी का टाइम है तो दो बार करें massage, लेकिन ठंडी के टाइम में ना चार बार massage करना ज़रूरी है। हम लोग अपने हमारे घर में छोटे बच्चे जो होते हैं ना, बिल्कुल इन्फेंट, तो उनका चार से पाँच बार massage होता है हमारे घर में। और अब गर्मी का मौसम आ गया तो गर्मी के मौसम में मॉर्निंग इवनिंग में massage होगा, क्योंकि गर्मी भी बहुत बच्चों को भी लगती है गर्मी, इसलिए मॉर्निंग और इवनिंग में massage हम लोग करते हैं। तो आप भी अगर छोटे बच्चे हैं तो आप भी अपने छोटे बच्चे को स्ट्रॉन्ग बनाइए। बहुत बच्चे का मैं देखती हूँ कि ये जो अपर लिप्स है ना, ये काफ़ी उठा होता है, जो कि आगे चल के बच्चा का दांत बाहर हो जाता है। तो इसलिए अभी इन्फेंट है, बच्चा छोटा है, स्टार्टिंग से जब बच्चा न्यू बॉर्न होना तो उसी टाइम से ये वाला जो पार्ट है ना, इसको इस तरीके से दबाइए massage करते के टाइम। जब भी आप बेबी का face massage करते हैं ना, तो अपर लिप्स को हल्का सा प्रेस करते हुए दबाते रहिए एक लगभग एक मिनट तक। और बहुत सारे बच्चों के नोज़ बिल्कुल खड़े नहीं होते हैं, तो बीच में गड्ढा सा होता है, तो इस तरीके से नोज़ पे करने से ना बच्चा का नोज़ भी बिल्कुल खड़ा हो जाता है। ये सारी tips हमारी नानी, दादी, मम्मी सब दिया करती थी। जब भी बच्चे का massage करती थी तो हम लोग भी देखते थे कि बच्चे का massage मम्मा कैसे करती है। तो मम्मी से पूछते थे, मम्मी तुमने ऐसे क्यों किया? तो मम्मी बताती थी कि हम ऐसे इसलिए किए क्योंकि बेबी का जो माउथ है ना, ये बाहर आगे दांत ना हो, आगे दांत ना निकले, इस वजह से यहाँ पर इस तरीके से प्रेस करते रहना चाहिए, जिससे कि छोटे बच्चे में अगर हम प्रेस करेंगे ना तो उसका आगे सब कुछ बेटर रहता है। तो इसलिए मैंने सोचा, मुझे तो मैं मालिश की मैटर भी बिल्कुल परफेक्ट हो चुकी हूँ, मुझे भी बहुत ही अच्छे से मालिश आता है बेबी का, तो मैं आपको भी हेल्प कर दूँ ताकि अगर आपके घर में ऐसा ऐसा सब कोई सिम्टम्स है बच्चों में तो आप कर सकते हैं, या फिर कहीं भी किसी भी फ्रेंड सर्कल में किसी को भी है तो आप वीडियो शेयर कर सकते हैं, उनको भी हेल्प मिल सकता है। तो आप छोटे बच्चे का face massage इसी तरीके से कीजिए। और जो मैं देखिए कान को मैं अच्छे से आ, कान पर massage कर रही हूँ, ये देखिए बेबी के जो ईयर में है ना, इसको हल्का सा प्रेस करते रहिएगा, बेबी को बहुत आराम मिलता है। आप देख सकते हैं मेरा बेबी अपना हाथ जो है ना बार बार माउथ में लेना चाह रहा है, क्योंकि अभी मेरा बेबी फाइव मंथ का हो गया है, सिक्स मंथ स्टार्ट हो रहा है इसका। तो इसकी जो दांत वगैरह है ना वो हल्के से इचिंग इरिटेशन स्टार्ट हो गई होगी, इसलिए कोई भी चीज़ को ना अपना मुंह में लेना चाहेगा। मैं इस पर भी एक वीडियो बनाऊंगी, आपको बताऊंगी कि आप बेबी के टीथिंग प्रॉब्लम में क्या-क्या कर सकते हैं, घरेलू उपाय। तो बने रहिए मेरे साथ। अगर चैनल पे नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए फ्रेंड्स, और साथ ही बेल आइकन है उसको भी हिट कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूँ तो आपको आ, सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको पहुँचे, तो ताकि आप वीडियो देख सकें। तो फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को पूरा वॉच कीजिए, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा। तो यहाँ पर मैंने अपने बेबी का पूरा face massage कर लिया है, तो आप भी अपने बेबी का इसी तरीके से massage कर सकते हैं। आपका बेबी काफ़ी रिलैक्स फील करेगा। आप देख सकते हैं मेरे बेबी को ये काफ़ी अच्छा फील कर रहा है।
तो फ्रेंड्स जाइए आप अपने बेबी का भी इसी तरीके से massage कीजिए और अगर चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।